So what's cracking S P S Cars family, how are you guys? Welcome back to my channel S P S Cars and I'm SHIVEN PRATAP SINGH and I'm back again with my another fresh video। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे the most awaited Skoda Kushaq की सारी डिटेल्स के बारे में। well, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है तो मैं without wasting any time video को स्टार्ट करता हूँ एंड उन सारे क्वेश्चंस का जो है आंसर दूंगा। Launch date, प्राइसिंग और सारी इंजन डिटेल्स एंड साथ ही साथ उनको क्रेटा एंड seltos से भी कंपैरिजन दे दूंगा इन टर्म्स ऑफ लुक, जो एक्सटीरियर डिज़ाइन है उसके अकॉर्डिंग एंड इंटीरियर डिज़ाइन के अकॉर्डिंग। मैं कोई भी अभी वैसा कंपैरिजन नहीं कर रहा हूँ, बस हम एक डिज़ाइन लुक का कंपैरिजन करेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ कहना है कि अगर आपको भी होता है किसी भी कार या किसी भी बाइक के बीच में कोई भी कंफ्यूजन है, doubt, no need to worry guys. आप सबको पता है कि मुझे कॉल करना on this given WhatsApp number या मुझे जो भी डाउट है वो सेंड कर सकते हैं ऑन this given number. उसके थ्रू मैं क्लियर आउट करूंगा आपके सारे डाउट एंड हेल्प करूंगा to choose the best car for your family in your budget. Well now let's begin our video and बात करते हैं the Skoda Kushaq के बारे में। सो the Skoda Kushaq या सो, Skoda ने अपनी इस कुशाक जो कॉम्पैक्ट एसयूवी है सबसे ज़्यादा खतरनाक सेगमेंट यानी सबसे ज़्यादा टफेस्ट राइवलरी सेगमेंट में इन्होंने लॉन्च किया अपनी कुशाक को, जो कि है the compact S U V segment. क्योंकि इस सेगमेंट में the Creta, the Seltos को हराना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है एंड इन दोनों कार से क्या Skoda Kushaq बेटर करती है, तो किस टर्म में करती है बेटर वो भी बताऊंगा, तो किस टर्म में नहीं करती है वो भी बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं दोनों ही कार्स की डिज़ाइन वर्क की, मतलब कुशाक की डिज़ाइन वर्क की, क्रेटा एंड seltos की तो बाद में बात करेंगे। डिज़ाइन में अकॉर्डिंगली मैं पहले ही बता देता हूँ कि five out of five stars मैं दूंगा स्कोडा को for the design of Kushaq. अब इसका रीज़न मैं बताता हूँ क्यों मैं दे रहा हूँ five out of five stars, वो सब मैं बताता हूँ आप सबको। सो गाइस, डिज़ाइन में जो मुझे खास लगा ऑफ the Skoda Kushaq, उनका जो पूरा फ्रंट डिज़ाइन है एंड the rear part बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है एंड इस सेगमेंट में अगर मैं देखता हूँ तो रोड प्रेजेंस होती है, मैटर करती है। तो आपको ये कॉम्पैक्ट एसयूवी फील होगी लाइक आप जो है एक एसयूवी ड्राइव कर रहे हैं, एक प्रॉपर बिग बिग एसयूवी। अब इसका रीज़न मैं बताता हूँ। लेंथ में छोटी है ये, अभी मैं डायमेंशन वाले बात करता लेकिन मैं डिज़ाइन पे आया हूँ तो मैं बात बता देता हूँ कि लेंथ में छोटी है क्रेटा एंड seltos है, बट ये उनसे ज़्यादा एक रोड रोड प्रेजेंस रखती है। मेरे अकॉर्डिंग अब जो इस कुशाक आने वाली है वो उससे भी बेटर डिज़ाइन के साथ आती है। आपको फ्रंट में जो है एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलता है with the cornering fog lamp आपको मिलता है जो कि हेलोजन है। कॉर्नर पे आपको जो है एक टाइप से दिया जाएगा जस्ट हेडलैम्प से नीचे। ये जो डिज़ाइन वर्क है बहुत स्मार्ट है। फर्दर बात करते हैं, अगर आपको जो है सिग्नेचर ग्रिल प्रोवाइड किया जाता है। रियर पार्ट पे देखता हूँ तो stylish and upright tailgate with the stylish L E D tail lights and the Kushaq badging.
अब ये तो हो गई हमारी पूरी। अब बात करता हूँ मैं फर्दर, अब बात करते हैं क्रेटा एंड सेल्टॉस के डिज़ाइन की। तो मैंने आपको शोकेस कर दिया है, ये है क्रेटा का डिज़ाइन एंड ये है सेल्टॉस का। क्रेटा का लोग इतना ज़्यादा डिज़ाइन मानते नहीं है अच्छा, बहुत सारे लोगों के कंप्लेन है उसके अगेंस्ट, बट सेल्टॉस का जो है बहुत सारे लोगों ने तारीफ की है एंड अब कुशाक जो है इन दोनों पर भारी पड़ चुकी है। अब बात करते हैं नेक्स्ट यानी अब बात कर लेते हैं इनके इंजन की। तो कुशाक को मिलता है एक वन पॉइंट ज़ीरो लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, तो वेयर एज आपको वन पॉइंट फाइव लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन भी देखने को मिलता है ऑन the Kushaq. अब जो है वन लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन जो है चर्न्स आउट करता है one hundred fifteen P S of horse power and one seventy five newton metre of torque and mate करता है with six speed manual and the automatic gear box. Whereas बात करता हूँ जो वन पॉइंट फाइव लीटर का यूनिट है वो चर्न्स आउट करता है अबाउट, वो भी टर्बो पेट्रोल है एंड वो चर्न्स आउट करता है one fifty newton P S of horse power and two fifty newton metre of torque. अब ये जो इंजन है मेट करता है with the six speed manual transmission and seven speed D C T automatic gear box. अब यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है, where is the diesel engine. या सो स्कोडा का जो प्लान था कि मतलब आ, उनको ऐसा लगता है बहुत सारे फॉरेन ब्रांड को कि इंडिया में डीजल पॉपुलर नहीं है एंड फ्यूचर नहीं है उसका। अब ऐसा सोचना लाइक it's like एक फॉल्ट है स्कोडा का कि वो डीजल इंजन नहीं देते, क्योंकि मैंने एक कस्टमर से कोलकाता में बात की, वो थे फ्रॉम कोलकाता वेस्ट बंगाल से थे वो, उनसे मैंने बात की, आ, उन्होंने क्लियर कहा कि skoda Kushaq skoda को क्यों ऐसा लगता है कि डीजल बंद हो चुका है यार, मतलब डीजल अभी भी पॉपुलर है इंडिया में एंड वो कार अगर skoda Kushaq कोई डीजल में लाते तो वो तो पक्का लोग खरीदते हैं और ज़्यादा। वेल अभी भी देखते हैं क्या होता है उसका फ्यूचर, लेकिन उन्होंने कहा है कुशाक अच्छी कार है। अब उसकी बात करते हैं। सो, ये जो वन पॉइंट ज़ीरो लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन है ऑफ the Kushaq, वो इक्वल पावर चर्न्स आउट करता है जो कि वन पॉइंट फाइव लीटर का पेट्रोल इंजन चर्न्स आउट करता है in the on Creta and जो सेल्टॉस में आपको इंजन मिलता है उसके इक्वल। बट जो कुशाक का वन लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन है वो ज़्यादा टॉर्क चर्न्स आउट करता है than the Creta and the Seltos one point five litre petrol. अब यहाँ पे फर्दर बात करते हैं इंजन का जो सही है, डीजल इंजन ना होना है एक सबसे बड़ी क्वेश्चन मार्क है एंड सबसे बड़ी कमी है of the Skoda Kushaq. Now next third point की बात करते हैं जो कि ये डायमेंशन। डायमेंशन के बेसिस पे क्रेटा एंड सेल्टॉस से कई हद तक छोटी है, four thousand two hundred thirty five M M की इसकी पूरी लेंथ है। बात करता हूँ विड्थ की तो one thousand seven hundred sixty M M की इसकी पूरी विड्थ है। हाइट की बात करता हूँ तो one thousand six hundred twelve M M की ये हाइट है इसकी एंड इन तीनों में ये क्रेटा एंड सेल्टॉस से छोटी है, तो बूट स्पेस में भी छोटी है, about three hundred eighty five litres की इसकी बूट स्पेस है। अब एक खास बात है कि क्रेटा एंड सेल्टॉस से इसकी व्हील बेस बहुत ज़्यादा है, यानी मतलब almost forty M M something जो है ज़्यादा है, जो कि है two thousand six hundred ten M M की, two thousand six hundred fifty one M M की, जो कि two thousand six hundred ten M M है on the Seltos and Creta.
अब यहाँ पे Kushaq की जो two thousand six hundred fifty M M की व्हील बेस हो गई, ये इसका रीज़न ये है, मतलब इसका एक कुछ फ़ायदे हैं तो कुछ नुकसान है। अब फ़ायदा ये है कि आपको जो है बहुत ज़्यादा इंटीरियर स्पेस मिलेगी जो कि क्रेटा एंड सेल्टॉस पे नहीं मिलती। इंटीरियर में आपको नी रूम बहुत बेटर मिलेगा। अब ये नुकसान ये है कि इतनी कम लेंथ के साथ, यानी फोर पॉइंट टू मीटर की लेंथ के साथ ये जो है ज़्यादा व्हील बेस दे रहे हैं, इवन फोर पॉइंट थ्री metre की कार से भी ज़्यादा व्हील बेस दे रहे हैं। तो इससे जो है बूट स्पेस छोटा हो रहा है and three hundred eighty five litres की आपको बूट स्पेस मिल रही है। सो, अब हर चीज़ के टू जो है मतलब होते ही हैं पहलू। अगर मैं देखता हूँ तो हर कॉइन के एक हेड होता है एक टेल होता है। तो यहाँ पे भी हेड अगर मैं मानता हूँ पॉजिटिव तो टेल जो है नेगेटिव पॉइंट हो गया। अब बात करते हैं नेक्स्ट एंड अब बात करते हैं फीचर्स की। या सो फीचर्स में what I have noticed and जो लिस्ट मेरे पास है फीचर्स की Kushaq की, सो, उसके अकॉर्डिंग मैं देखता हूँ तो या Kushaq जो है कम मतलब अगर मैं देखता हूँ फीचर्स में तो एक तो इवन सेल्टॉस से जो है कम ही फीचर्स के साथ आती है। या it's damn clear that कि वो सेल्टॉस से कम फीचर्स देती है। बट एक चीज़ मुझे बतानी है आप सभी को कि जो हमारी Kushaq है वो जो है equal features, almost equal features देती है टू the हमारी Hyundai Creta. And अभी ये कंफर्मेशन नहीं है कि वो लिस्ट सिमिलर रहेगी कि नहीं, बट अभी हो सकता है कि कोई एडिशनल फीचर आए फ्यू। अब ये भी बता देता हूँ कि क्रेटा एंड सेल्टॉस जो है हमारी बहुत सारी अपडेट्स के साथ आई हैं। इवन सेल्टॉस को जो है अभी न्यू अपडेट मिला है तो और ज़्यादा फीचर इंक्रीज अप हुए हैं। सो, अब वही चीज़ है कि सेल्ट Kushaq तो भी जस्ट लॉन्च हो रही है, उसका सेकंड जनरेशन थर्ड जनरेशन, अभी कितने फेस लिफ्ट आएंगे, सो, उसके अकॉर्डिंग उसके फीचर्स इंक्रीज अप होंगे। अब उस अकॉर्डिंग मैं देखता हूँ कि क्या सेफ्टी में कैसी है। अब या अब आते हैं सेफ्टी। ओके सो हमारी जो Kushaq है वो सेल्टॉस एंड क्रेटा से कैसी करती है वो मैं बता देता हूँ। सो, सेफ्टी के अकॉर्डिंग देखता हूँ तो Kushaq बहुत अच्छी है। एंड एक चीज़ बताता हूँ, फॉरेन ब्रांड्स हमेशा जो है मतलब हमेशा से स्कोडा, वॉक्सवैगन हो गया, ये सब जो फॉरेन ब्रांड है हमेशा से सबसे ज़्यादा सेफ्टी को फोकस देते हैं रेदर देन हमारे जो इंडियन इंडियन पॉपुलर ब्रांड्स है, लाइक कोरियन है बट ये इंडो कोरियन मानी जाती है because India में इन्होंने पूरी तरीके से कंप्लीट कंप्लीट सेटअप बनाया है। वेर is Skoda ने कोई भी चेंज नहीं किया है। ये एक खास बात स्कोडा की ये है कि वो मेड इन इंडिया कार बना रहे हैं। और Kushaq में देखता हूँ तो six air six air bags आपको देखने को मिलते हैं, ई एस सी स्टैंडर्ड में आपको मिलता है, आपको बहुत सारे सेफ्टी फीचर्स देखने को मिलेंगे, front and rear parking sensors आपको देखने को मिलता है जो कि क्रेटा पे नहीं है। पैनोरामिक सनरूफ जैसा फीचर्स आपको देखने को मिलेगा, वो सेफ्टी में नहीं है, बस बोल दिया मैंने। या सो, बता देता हूँ कि ये सब फीचर्स हैं सेफ्टी के एंड बहुत सारे सेफ्टी फीचर्स हैं आपको मिल जाएंगे इस कार में। अब लिस्ट कम पूरी नहीं आई है बट कुछ हाईलाइटिंग पार्ट्स हमें बताए गए हैं। लिस्ट कंफर्म ही हो जाती तो लॉन्च देखने का कोई फ़ायदा ही नहीं होता। वेल, ये तो हो गए Kushaq के सारी डिटेल्स। अब मैं बात करता हूँ Launch date, pricing. Launch date की बात करता हूँ तो हमारे skoda Kushaq के जो सेल्स एंड मार्केटिंग के, skoda auto India के सेल्स एंड मार्केटिंग हेड हैं मिस्टर जैक हॉलिस, उन्होंने जो है अपनी एक ट्वीट करके जो है किसी ने उनसे क्वेश्चन पूछा था कि स्कोडा फैबिया इंडिया में आएगी कि नहीं, तो उन्होंने उसका रिप्लाई दिया कि नो, स्कोडा फैबिया तो करेंटली अभी कोई प्लान नहीं है इंडिया में लॉन्च करने का, बट कुशाक जो है हमारी जून में हो सकती है लॉन्च। एंड साथ ही साथ ये बता देता हूँ, उन्होंने ये भी कहा कि skoda Kushaq का जो हमारा सेल्स है वो जुलाई, मिड जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे हमारी जो एक्सपेक्टेड Launch date है ये है फिफ्टीन जून की, कि फिफ्टीन जून के आसपास या उससे पहले जो है हमारी skoda Kushaq इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी। तो सेल्स जो है उसकी एक्सपेक्टेड है कि वो सेल्स जो है फिफ्टीन जुलाई से स्टार्ट होगी। एंड कंफर्मेशन तो अभी नहीं आई है, बट जैसे ही कंफर्मेशन अबाउट वन वीक पहले ही आ जाएगी लॉन्च से, एंड अभी उसमें टाइम है। बात करता हूँ अब नेक्स्ट यानी प्राइस की। या तो एक्सपेक्टेड प्राइस जो मैंने सोची थी जब फर्स्ट टाइम जब कुछ मतलब एक डिज़ाइन स्केच जो आए थे हमारे पास, इमेजेस आई थी, तब जो skoda Kushaq का प्राइसिंग सबने एक्सपेक्ट की थी, मैंने ही सिर्फ एक्सपेक्ट नहीं की थी, पूरी मीडिया टीम ने एक्सपेक्ट की थी thirteen to seventeen lakhs rupees या एटीन लैक्स रुपीज़, बट ऐसा कुछ नहीं है। skoda Kushaq की जब अनवीलिंग हो गई, इसका प्रोडक्शन प्रोडक्शन स्पेक मॉडल दिख गया, तो वो एक्सपेक्टेड प्राइस गिर कर नाइन से सेवनटीन लैक्स रुपीज़ तक हो गई एक्स शोरूम, यानी nine lakhs to seventeen lakhs expected price है एक्स शोरूम। अब देखने वाली बात होगी कि क्या कितनी प्राइस होती है Launch date पे हमें पता चल जाएगा। अब यहाँ पे मैं अब कुछ बताता हूँ कि क्या रीज़न है आप इस कार को ख़रीदें और क्या नहीं। सो गाइस, तो मैं बता देता हूँ कि skoda Kushaq का सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है उनका जो मतलब स्कोडा पे जो है सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है the skoda auto India का इतना बड़ा ग्रो ग्रोन अप नेटवर्क ना होना। अब इसका एक रीज़न पड़ता है इसके इम्पैक्ट पे, बट अब मुझे जो सर्विस कॉस्ट की लग रही है चीज़ें कि सर्विस कॉस्ट कैसी होगी, तो according to me made in India है स्कोडा की, ये पहली कार है, ये पहली कार है जो कि मेड इन इंडिया है। तो ऑब्वियसली जहाँ तक मुझे लगता है कि स्कोडा की ये जो कार मेड इन इंडिया होने के बाद जो है इसकी सर्विस कॉस्ट जो है लेस होने वाली है, क्योंकि आपको स्पेयर पार्ट इसके जो है इंडिया में ही मिल जाएंगे, तो उस इम्पोर्ट के एक्सपोर्ट की जो प्राइसिंग है उसकी ज़्यादा नहीं लगेगी। ये एक प्लस पॉइंट है इस कार का। तो हो सकता है expected price in Skoda Kushaq की जो हमारी एक्स शोरूम प्राइस वो जो सर्विस कॉस्ट है वो कम हो। अब यहाँ पे परचेज करना चाहिए कि नहीं, वैसे मैं कहूँगा कि वेट करें एंड skoda Kushaq की लॉन्च होने तक का देखें कि क्या कैसे रहता है रिस्पॉन्स, क्योंकि अभी देखिए करंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग नहीं जाना चाहिए आपको अभी क्रेटा एंड seltos के लिए, डेफिनेटली वेट करना चाहिए। मेरी एडवाइस है कि वेट करें, बाकी देखते हैं वो आप पर ही है कि आपको चाहिए कि नहीं वेट करना। सो गाइस, अब ये तो हो गई हमारी पूरी skoda Kushaq की डिटेल एंड मेरी एडवाइस तो यही है कि आपको वेट करना चाहिए फॉर the Kushaq. And अभी जो है पूरी डिटेल मैंने बताई नहीं है, अभी भी कम से कम मेरे पास फाइव टू टेन पेजेस की पूरी डिटेल्स है कुशाक की है, उससे भी ज़्यादा की।
And almost thirty minute की और वीडियो बची है, लाइक बहुत डिटेल है skoda Kushaq पे बताने के लिए। अगर मैं ए ए टू लेकर जेड तक इसका कवर करूँ तो बहुत टाइम लग जाएगा एंड फिफ्टीन से फिफ्टीन मिनट से ज़्यादा कोई वीडियो देखना पसंद नहीं करता है एंड इतनी डिटेल मेरे लिए खुद बोरिंग हो जाएगा टाइप सा कि पहले मैं आपको थर्टी मिनट की पूरी डिटेल्स बता दूँ और कोई देखना है। तो इस रीज़न की वजह से जो नेक्स्ट कंप्लीट अपडेटेड वीडियो आएगी वो होगी in the early week of June. उसमें मैं Kushaq की फाइनल डिटेल्स बताऊंगा because उसमें ही लॉन्च होने वाली है। सो, review का बताता हूँ कि रिव्यू अभी कोई भी नहीं आ रहे because सबको घर पर ही रहना है, तो stay at home guys. And वो जो we next video आएगी मेरी Kushaq पर, उसके लिए आपको जो है कुछ नहीं करना है, जस्ट क्लिक करना on the red subscribe button and press the bell icon, जिससे वो वीडियो आए in the early June month, so you can watch that video also. And अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो क्लिक करते हैं on the like button and share this video to all your friends also. So stay at home guys, stay safe. Thanks for watching this video guys. मिलते हैं अगली वीडियो में, till then goodbye.